क्या कोई टीचर, कोई अध्यापक या कोई शिक्षिका अपनी स्टूडेंट को, अपने पढ़ने वाले बच्चों को इतना मारते हैं क्या? और यहाँ तक कि उसको धक्का दे दें पहली मंजिल से एक मासूम बच्ची को, पांचवी क्लास की पढ़ने वाली एक छोटी सी बच्ची को उसकी टीचर धक्का दे दे, क्या ये उम्मीद की जा सकती है एक टीचर से, जिनका दर्जा माँ बाप से भी बढ़कर है, जो भगवान के बराबर माने जाते हैं, वो टीचर्स जिनको बच्चे अपने माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, क्या ऐसा मुमकिन है? जी हाँ, ये सब कुछ हुआ है दिल्ली के सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के मॉडल बस्ती रानी झांसी रोड के नगर निगम बालिका विद्यालय में। सुबह सेंट्रल दिल्ली के रानी झांसी रोड मॉडल बस्ती इलाके के नगर निगम बालिका विद्यालय में जिस तरह इंसानियत को शर्मसार करने वाली एक वारदात सामने आई है, वो भी एक महिला टीचर के ज़रिए अपनी पाँचवीं क्लास की स्टूडेंट को जिस तरह से उसने फेंका है पहली मंजिल से, बच्ची की हालत फ़िलहाल स्थिर बताई जा रही है। उसको सबसे पहले तो बाड़ा हिंदूराव अस्पताल में, जो कि करीबी अस्पताल था, वहाँ इलाज के लिए ले जाया गया था। उसके बाद फ़िलहाल अभी बच्ची अंडर ट्रीटमेंट है सफ़दरजंग हॉस्पिटल, जहाँ उसका ट्रीटमेंट चल रहा है। एक मासूम बच्ची दो टीचर्स के दरमियान, ये भी बताया गया है, टीचर जिसका नाम गीता रानी है, वो पिछले कुछ दिन से दिमागी तौर पर इस वक्त ठीक नहीं चल रही, उसका मेंटल इम्बैलेंस बताया जा रहा है। लेकिन क्या अधिकार है ऐसी टीचर को इस प्रोफेशन में बने रहने का, जिसमें आपके हमारे बेटे और बेटियां, हमारे लाडले और लाडलियां जब स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो क्या हम ये उम्मीद करते हैं कि जो टीचर्स हैं वो उनको इतनी बुरी तरह से मार लगाए, यहाँ तक कि पहली मंजिल से धक्का दे दे, नीचे फेंक दे, और यही नहीं, उसके सिर पर सीजर से भी वार किया। ये तमाम घटना जिस वक्त सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के थाना देशबंधु गुप्ता रोड पर पुलिस को मिलती है इत्तला इसकी, तो तुरंत मौके पर पुलिस पहुंची, जहां से बच्ची को, जिसका नाम वंदना बताया गया है, जिसके बाप का नाम लक्ष्मण है और वो रानी झांसी रोड पर जो फायर स्टेशन है वहाँ प्राइवेट जॉब करते हैं। वंदना के घर वालों को सूचना नहीं मिली थी, उससे पहले ही स्कूल के ही एडमिनिस्ट्रेशन के लोग तुरंत बच्ची को लेकर के हिंदू राव अस्पताल तक पहुंचे और जब पुलिस मौके पर पहुंची और क्राइम इन्वेस्टिगेशन टीम को बुलाया गया तो मौके पर बच्ची के ब्लड स्टेन्स वगैरह भी पाए गए। सवाल यह है कि दो टीचर्स में आपस में गीता रानी और एक और दूसरी टीचर बताया जा रहा है, उनमें किसी बात पर कोई विवाद था, उनमें लड़ाई थी। उसी दौरान ये बच्ची बीच में आ गई वंदना, और तभी इसको टीचर गीता रानी ने नीचे धकेल दिया। ये स्तब्ध कर देने वाली घटना, ये हैरान कर देने वाली घटना जब सामने आई तो लोग भी गुस्से में आग बगूला हो गए। मॉडल बस्ती के ही नहीं बल्कि सदर बाज़ार इलाके के और आसपास के रहने वाले लोग स्कूल पहुँचे। बच्ची के घर वालों को जब पता लगा तो अस्पताल पहुँचे। और यही नहीं, ज़िला की जो डीसीपी हैं सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट की श्वेता चौहान, वो भी मौके पर पहुँची। उन्होंने जाकर के मौके का मुआयना भी किया, अस्पताल भी गई, बच्ची का भी बयान दर्ज कराया और फिर इसके बाद एफआईआर दर्ज करके टीचर गीता रानी को हिरासत में लिया गया। बहरहाल एफआईआर करने के बाद में उनकी गिरफ्तारी तो कर ली गई है और साथ ही विभागीय जांच का भी आदेश दिया गया है। लेकिन नगर निगम के एमसीडी के इस स्कूल में जिस तरह की ये वारदात सामने आई है, उससे बच्चों के और टीचर के बीच के जो रिलेशन है उस पर भी एक सवालिया निशान लगता है कि बच्चे जो स्कूल में एजुकेशन, जो तालीम हासिल करने जा रहे हैं, वहाँ उनके साथ अगर अत्याचार हो रहा है, उनके ऊपर जुल्म हो रहा है और इस हद तक हो रहा है कि उनको एक साइको टीचर या जो दिमागी तौर पर कमज़ोर बताई जा रही है, जो पहले ही से तलाकशुदा ये भी बताया गया है, उस टीचर का इतना जुनून उस पर सवार था कि उसने बच्चे की पिटाई की और उसको धक्का दे दिया। बहरहाल इस पूरे मामले पर DCP central district Shweta Chauhan क्या कह रही हैं, एक बार सुनिए डीसीपी सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट को।
आज सुबह के समय हमें एक ऐसी पीसीआर कॉल मिली कि किसी बच्चे को स्कूल की बालकनी से नीचे फेंक दिया गया है। तो जब स्टाफ वहाँ पे पहुँचा तो पाया कि इलाका थाना डीबीजी रोड का था। वहाँ पे एक स्कूल में, एक प्राथमिक विद्यालय में, जो कि पांचवी कक्षा तक है, एक टीचर ने जो वहीं पर पढ़ाती थी, तो उन्होंने कमरे को अंदर से बंद कर लिया, पांचवी कक्षा के क्लासरूम को अंदर से बंद कर लिया और बच्चों के ऊपर गुस्सा करना शुरू किया और इस वायलेंट बिहेवियर में सामान उठा के इधर उधर फेंका, बॉटल्स को तोड़ दिया बच्चों की। और एक बच्ची जो है उसको पकड़ के एक जो कागज काटने वाली छोटी कैंची होती है उससे उसके सर पे प्रहार किया और उसके बाद उसको बालकनी से धक्का देकर नीचे गिरा दिया। तो ये जो पूरी घटना हुई इस पर हमने तुरंत केस रजिस्टर करके इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की है। जो आरोपी जो अध्यापिका है उसको हमने पुलिस कस्टडी में लिया है और उनसे पूछताछ की जा रही है। शुरुआती जानकारी में ये मालूम चला है कि पुराना इस तरह का पास्ट बिहेवियर कुछ ऑन रिकॉर्ड नहीं आया है, लेकिन हम हर एंगल पे उनसे पूछताछ कर रहे हैं। ये अध्यापिका जो यहाँ की एक परमानेंट टीचर है, 26 साल इनकी उम्र है, पीछे हरियाणा से रहने वाली हैं और अभी इनसे पूछा जा रहा है कि उन्होंने इस तरह का बिहेवियर क्यों किया। पुलिस कस्टडी में उनको लेके पूछताछ अभी जारी है और जैसे ही ज़्यादा जानकारी मिलेगी आप लोगों से शेयर की जाएगी।
तो सुना आपने, सीधे तौर पर डीसीपी कह रही हैं कि जांच का विषय है और उनको हिरासत में ले लिया गया है टीचर गीता रानी को। जिस तरह से ये शर्मनाक घटना सामने आई है, इसका संज्ञान में आने के बाद में दिल्ली सरकार में खाद्य आपूर्ति मंत्री इमरान हुसैन और एमएलए बल्ली मारान, जिनके ये खुद विधानसभा क्षेत्र में आता है, ये वहाँ पर पहुँचे और क्या कुछ इन्होंने देखा पाया और इस घटनाक्रम के बारे में इमरान हुसैन आप बताएँ।
देखिए, जैसे ही मुझे पता लगा कि ऐसा हादसा हुआ है कि, कि एक बच्ची को एक टीचर ने फर्स्ट फ्लोर से नीचे फेंक दिया है, मैं तुरंत पहुंचा वहाँ और फिर पता लगा कि उस बच्ची को बाड़ा हिंदूराव हॉस्पिटल ले गए, तो मैं वहाँ पहुँचा, डीसी को बुलाया, एडिशनल कमिश्नर को वहाँ पे बुलाया और वहाँ बातचीत करी तो पता लगा बच्ची के काफ़ी चोट आई हुई थी। उसके बाद में बच्ची के सारे टेस्ट वगैरह हुए, एमएस से बात करी और उसके फादर से मिला मैं, उसकी मदर से भी मिला बच्ची की, और मैंने उन्हें बेहतरीन इलाज कराने का आश्वासन दिया, हर किस्म की मदद देने की बात करी और डीसी को आदेश दिए कि ये हरकत हो कैसे गई। भाई बच्चे, हम बच्चों को पढ़ने भेजते हैं, कोई बच्चों को पीटने के लिए कोई माँ बाप नहीं भेजता है। और मासूम बच्ची, छोटी सी बच्ची, अगर आप भी देखते ना FARHAN साहब तो आप खुद हैरत करते, इतनी मासूम बच्ची थी। तो मैंने उन्हें आश्वासन दिया और डीसी को आदेश दिया और एडिशनल डायरेक्टर एजुकेशन एमसीडी को कि इसके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और पुलिसिया कार्रवाई भी कराई जाए इसके ख़िलाफ़, और क्योंकि फ्यूचर में ऐसा किसी बच्चे के साथ हादसा ना हो तो इसको संज्ञान में लेते हुए उस पर एक्शन करने के लिए आदेश दे दिए और माँ बाप को आश्वासन दिलाया हर प्रकार की मदद कर के लिए हम लोग उनके साथ खड़े हैं। और मैं ये समझता हूँ कि टीचर जो होता है वो उसे माँ बाप से भी बड़ा दर्जा दिया जाता है। हम लोग मानते हैं जो हमें एजुकेशन दे रही है टीचर, वो हमारी माँ से भी ज़्यादा दर्जा रखती है, और वो ऐसी हरकत करे तो फिर ये नाकाबिले बर्दाश्त है। और वो तो बच्ची बच गई क्योंकि इतनी हाइट से उसे फेंका था, अगर खुदा ना खास्ता बच्ची को कुछ हो जाता तो कौन जवाब देता।
लेकिन इस तरह की एक साइको टीचर, उसका क्या इलाज नहीं पहले इमरान हुसैन होना चाहिए था, क्योंकि इसकी कंप्लेंट्स पहले भी थी, आप भी वहाँ गए। एक टीचर अगर इस तरीके से बच्चों के साथ में, आजकल तो वैसे ही कानूनी जुर्म भी है, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट में भी आता है, फर्स्ट फ्लोर पर से फेंक रही है और ये जो बात एकदम आई है दिल्ली में, लोग स्तब्ध हैं, हैरान है कि हुआ क्या है।
नहीं नहीं, ये तो ये तो मैं खुद स्तब्ध हो गया था कि एक टीचर और उसने ऐसी एक मासूम बच्ची के साथ ऐसा मतलब व्यवहार करा, तो ये तो एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। मैं समझता हूँ कि ये घटना ऐसी है, शर्मसार करने वाली घटना है ये। और मैंने डीसी को तुरंत आदेश दिए कि इसके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई करें, और अगर वो डिप्रेशन में थी तो पहले उसे इलाज कराना चाहिए था, क्लास में नहीं आना चाहिए था। बच्ची से भी बात करी तो मैंने बच्ची से बल्कि पूछा भी कि बेटा क्यों आपने कुछ करा था या आपसे क्या नाराज़गी थी, तो वो बोली नहीं, बस जाते ही उन्होंने जो है मुझे फिर मैंने कहा और बच्चों के साथ भी क्या ऐसा व्यवहार करा? कहने नहीं, बस मेरे जाते ही मेरे साथ ऐसा करा। इसी करोल बाग शशांकला जी को ताकीद की, वो मेरे साथ थी। मैंने कहा इसकी जांच कराई और इस पर कड़े से कड़ा एक्शन लीजिए ताकि आइंदा फ्यूचर में किसी और बच्ची के साथ ऐसी घटना ना घटे।
इसकी इसी सुनिश्चित करना है।
कुछ वजह समझ में आई, कुछ आपको पता लगा हो?
नहीं देखिए, क्योंकि वहाँ टीचर तो मौजूद नहीं थी, टीचर
लेकिन एक टीचर से झगड़ा बता रहे हैं आपसी, दोनों लेडी टीचर्स का ही झगड़ा था।
जो भी था तो बच्चे के साथ ऐसा थोड़ी करेगी। अगर टीचरों का भी झगड़ा है तो क्या बच्चे को मारेगी क्या?
हम्म।
और बच्चे तो मैं समझता हूँ, लोग बाग कहते हैं कि खुदा का रूप होता, भगवान का रूप होता, तो ऐसी हरकत करेंगे क्या? मासूम बच्ची है, छोटी सी बच्ची, अगर आप भी देखोगे ना फरहान साहब तो आप खुद कहोगे कि करा क्या है। और मैं ये कहना चाहूँगा, अगर कोई कह रहा है, मैंने सुना है कि भाई डिप्रेशन की मरीज़ थी, अगर डिप्रेशन की मरीज़ थी तो क्लास क्यों ले रहे हो भाई? मत लो आप क्लास, दूसरा टीचर आ जाएगा। तो मेरी तो दुआ है अल्लाह ताला उस बच्ची को सेहत और तंदुरुस्ती दे और शिफा दे, और गवर्नमेंट पूरी तरीके से बच्ची के साथ है, उसका बेहतरीन इलाज भी कराएंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन उस टीचर को भी सबक मिलना चाहिए ताकि फ्यूचर में किसी और बच्चे के साथ ऐसा हादसा पेश ना आए।
लेकिन अभी तक उसके टर्मिनेशन ऑर्डर्स नहीं जारी किए गए हैं। एजुकेशन डिपार्टमेंट है, अभी तक इसके ऑर्डर्स जारी नहीं किए गए टर्मिनेशन के।
नहीं
आपने भी क्या इसके लिए बोला है?
नहीं, मैंने बोला है इसकी जांच करा के इसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई कराई जाए और उसके साथ साथ पुलिसिया कार्रवाई भी हो।
कुल निश्चित तौर पर, और पुलिस ने भी इसको गिरफ्तार कर लिया है। जिस तरह से अभी आपने सुना था, DCP central district Shweta Chauhan बता रही थी कि टीचर को हिरासत में ले लिया गया है, उनके खिलाफ एफआईआर कर दी गई है। बहरहाल पुलिस को कल ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट के आसपास ये इन्फॉर्मेशन मिली थी। देशबंधु गुप्ता रोड पुलिस वहाँ मौके पर पहुंची, सीनियर अधिकारी पहुंचे थे और उसके बाद पूरा मामला ये प्रकाश में आया था। इसके टर्मिनेशन के लिए लगातार लोग मुतालबा कर रहे हैं कि ये ऐसी टीचर आगे कंटिन्यूस प्रोफेशन में होने के किसी काबिल है ही नहीं। आप लोग हमारे साथ इस खास खबर पर जुड़े, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। HINDUSTAN LIVE FARHAN YAHIYA YouTube पर सब्सक्राइब कर सकते हैं और क्लिक कर सकते हैं बेल आइकन हमारी खबर की पहली नोटिफिकेशन के लिए। फेसबुक पर हमारा page HINDUSTAN LIVE FARHAN YAHIYA follow और लाइक कर सकते हैं। Thank you for now.